Criticism criticism जो है बेसिकली ये इस कॉन्टेक्स्ट में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि जो ल्यूइस जे कोजर की जो फ़िलासफ़ी है कि वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, उसका ह्यूमन रिलेशनशिप के साथ कैसे ताल्लुक़ बनता है और ह्यूमन रिलेशनशिप जो है ज़रूरी नहीं है कि वो कॉन्फ्लिक्ट के आउटकम के तौर पर नेगेटिव परफॉर्म करें। बाज़ औक़ात कॉन्फ्लिक्ट जो है वो माशरे में मुस्बत तब्दीलियाँ भी लेकर आता है। तो कुछ इसके बारे में जो कुछ क्रिटिसिज्म है, definitely we must try to understand that criticism because many uh, political sociologists they feel that if there is a conflict in a system or in a society then definitely uh, जो situation है that will move towards the chaos. लेकिन कोजर ने जो सजेस्ट किया, because uh, his philosophy is that conflict tends to be dysfunctional only for social structures in which there is insufficient tolerance or institu- institutionalization of conflict. अब कोजर पर जो तनकीद करते हैं उनके लिए जवाब ये है कि कोजर का ये ख्याल है कि जो जो कॉन्फ्लिक्ट है ये सिर्फ वहाँ पर नेगेटिव इम्पैक्ट होगा इसका उन सोशल स्ट्रक्चर्स पर जहाँ पर इनसफिशिएंट टॉलरेंस है। यानी अगर माशरे की तरबियत ऐसे नहीं हुई हुई है कि वो इख्तलाफ को बर्दाश्त कर सकें तो ही माशरे के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। अगर माशरे के अंदर अगर स्ट्रक्चर के पास टॉलरेंस है, अगर स्ट्रक्चर बर्दाश्त कर सकता है कि कोई नई तब्दीली, कोई नई चेंज, कोई नया सवाल आया है तो उसको कैसे टैकल करना है, कैसे डील करना है, तो तसादुम नेगेटिव नहीं होगा। Highly intense conflicts that threatens to tear apart society tend to arise only in rigid social structures. Again, Coser की philosophy that is quite interesting कि जो मुआशरा जिसके बारे में ये कहा जाएगा कि कोई तसादुम उसको तार तार कर देगा या उसको उसको डैमेज करेगा, तो ऐसा मुआशरा सिर्फ वही होगा जो बहुत ज़्यादा रिजिड सोशल स्ट्रक्चर होगा। रिजिड यानी हर कोई अपनी अपनी आइडियोलॉजी के साथ, अपने बिलीव्स के साथ इतना स्ट्रिक्टली स्ट्रिक्ट होगा कि उसके पास इतना मार्जिन या गुंजाइश नहीं होगी टू अकोमोडेट अदर। अगर मार्जिन होगा, अगर माशरे की तरबियत ऐसी की गई है, और ये तरबियत कौन करेगा? ज़ाहिर है वो जिनके पास पावर है, ज़ाहिर है वो जो कि अथॉरिटीज़ हैं। अगर उन्होंने अपने माशरे के अंदर लोगों की तरबियत, ह्यूमन रिलेशनशिप को ऐसे डिज़ाइन किया हुआ है।
कि वो रिजिड नहीं है, वो इनटॉलरेंट नहीं है, तो वो किसी भी सवाल के ऊपर, किसी भी मसले के ऊपर, किसी भी कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर एक दूसरे के लिए मार्जिन भी क्रिएट करेंगे और एक दूसरे के साथ मिलकर कोशिश करेंगे कि उस तसादुम को बढ़ने से या फैलने से रोका जा सके। So what threatens social structure is not conflict as such, but rather the rigid character of those structures. In order to devise a theory of social conflict, Coser explores the idea set forth by the George Simmel in his classical work Conflict. And this essay analyzes conflict in terms of interactive process and depicts conflict as the form of socialization. Coser की बेसिक फिलॉसफी जो है और जो लोग इस पर क्रिटिसिज्म करते हैं उनका जवाब देने के लिए उनके पास एक बहुत सॉलिड आर्गूमेंट है that conflict as a form of socialization, कि कॉन्फ्लिक्ट जो है ये भी तरबियत का एक रास्ता है। जहाँ तसादुम होगा बुनियादी तौर पर माशरे के अंदर तरबियत जन्म लेती है कि इख्तलाफ को बर्दाश्त करने का, तसादुम को बर्दाश्त करने का क्या क्या तरीक़ेकार हो सकता है। तो इनका ये ख्याल है कि अगर माशरे ने ज़िंदा रहना है, अगर माशरे ने आगे बढ़ना है और माशरे ने रीग्रो करना है, तो देन डेफिनेटली तसादुम एक हकीकत है और तसादुम के रास्ते से ही सोशलाइजेशन का एक नया प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होता है और उस प्रोसेस के थ्रू जो है वो कॉन्फ्लिक्ट से कोऑपरेशन का रास्ता जो है वो जन्म लेता है और उससे जो सोशल फंक्शन है उसके लिए स्पेस आती है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो कॉन्फ्लिक्ट जो है according to Coser is an essential element in group formation.